चोरोई के कन्या शाला एवं उत्रष्ट विध्याले का सर्वे किया गया तो प्रचारियों से जानकारे मिली उन्होंने बताया कि कोरोना के कारण सरकार ने एक महीने तक सभी स्कूलों को बंद कर दिया था लेकिन आज से स्कूल खुल गए हैं स्कूलों में वैक्सीन लगाने का कारे भी जा रही है 18 वर्ष से अधिकायों वाले चातर चात्रों को वैक्सीन लगाई जा रही है प्राचारियों ने बताया कि शाषन के दिशा निर्देशों का पालन किया जाएगा बच्चों को समझाईश दी जाएगी कि मास का उपयोग करें दूरी बना कर रखें और सैनेटाइजर का विशेश उपयोग करें उन्होंने कहा है कि सरकार का क्याना है कि 50 प्रतिशत ही स्कूल खोले तो उन नियमों का पालन किया जाएगा हमारी 9 से 12 की चात्रा है थी उनको उनका वैक्सिनेशन भी हो रहा है उनकी 28 दिन वैक्सिनेशन की पूरे हो गए है उनका वैक्सिनेशन भी चल रहा है इसलिए हम बच्चों को जादा देर ना रोक करके अगले दिनों से प्रति दिन कक्षाए कोरोना गाइड लाइन के अंस पार समचारित होंगे चोरई से बीसे न्यूस के लिए समवादाता राजेश उईके की रिपोर्ट